Good morning everyone, we will continue our study today. Students, आज हम लोग political science यानी राजनीतिक विज्ञान से थर्टी क्वेश्चंस पढ़ेंगे। ये क्वेश्चन हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स एग्जामिनेशंस के लिए महत्वपूर्ण है। सो स्टूडेंट, वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने ज्ञान को बढ़ाएं। फर्स्ट क्वेश्चन, भारत के संघ के मंत्रियों का परिषद कौन नियुक्त करता है? ए राष्ट्रपति, बी प्रधानमंत्री, सी मुख्य न्यायाधीश और डी लोकसभा के अध्यक्ष। आपको उत्तर देनी है। संघ के मंत्रियों का परिषद कौन नियुक्त करता है? Okay, its answer is A राष्ट्रपति। मैं बता दूं आपको, संविधान का अनुच्छेद पचहत्तर यानी पचहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है तथा प्रधानमंत्री की सलाह पर वह अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। Come to the second number question, संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? A B R Ambedkar, B Rajendra Prasad, C C Rajagopalachari और डी वल्लभ भाई पटेल। आप इसका उत्तर दें। संविधान सभा के अध्यक्ष। Okay, its answer is B doctor, यहाँ डॉक्टर नहीं लिखा हुआ, राजेंद्र प्रसाद है। मैं आपको बता दूं कि संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष जो थे वह डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और अस्थायी अध्यक्ष जो थे वह डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। Come to the third number question, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की आरंभिक अवधि कितनी होती है? ए एक साल, बी तीन महीने, सी दो साल, डी छः महीने। आप इसका उत्तर दें थर्ड नंबर का। Okay, its answer is D छः महीने। देखिए, मैं आपको बता दूं कि संविधान के चौवालीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा यानी नाइनटीन सेवेंटी एट के द्वारा किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की प्रारंभिक अवधि एक वर्ष से घटाकर छह महीने कर दी गई। Okay, come to the four number question, भारतीय संविधान कब से क्रियान्वित हुआ? ए अगस्त नाइनटीन फोर्टी सेवन, बी जनवरी नाइनटीन फिफ्टी, सी नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन, डी जनवरी नाइनटीन फिफ्टी टू। स्टूडेंट्स, आप आंसर दें, प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर दें। वीडियो को स्किप करके आप हमें कमेंट बॉक्स में उत्तर दे सकते हैं। ओके, चार नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is B January nineteen fifty. देखिए, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का नया संविधान स्वीकृत एवं हस्ताक्षरित हुआ तथा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को यह पूरे भारत में लागू हो गया। ओके, आप फाइव नंबर में आइए। फाइव नंबर क्वेश्चंस, प्रारंभिक भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद और तालिका थे? जब संविधान बनी थी हमारी तो उसमें कितने अनुच्छेद और तालिका थे? ए 398 अनुच्छेद और 8 तालिका, बी 396 अनुच्छेद और 9 तालिका, सी 395 अनुच्छेद और 8 तालिका, डी 396 अनुच्छेद और 8 तालिका। 5 नंबर का आप उत्तर दें। Okay, its answer is C 395 अनुच्छेद और 8 तालिका। Come to the six number question. भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किन संशोधन से समाजवादी धर्मनिरपेक्ष यानी सोशलिस्ट सेकुलर पदों को जोड़ा गया? ए 42वें संशोधन अधिनियम, बी 43वें संशोधन अधिनियम, सी 45वें संशोधन अधिनियम और डी 44वें संशोधन अधिनियम। आप 6 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is A 42वें संशोधन अधिनियम। Come to the seven number. किस, किसी देश की प्रेरणा से भारतीय संविधान के प्रणेताओं ने मौलिक कर्तव्य प्रदान किए हैं? यानी आपको बताना है कि हमारे जो मौलिक कर्तव्य हैं वो किस देश से हमने अडॉप्ट किया है। A UK, B Germany, C Canada, D Soviet संघ। आप बताएं। 7 नंबर का उत्तर दें आप। ओके, कहाँ से हमने अडॉप्ट किया? Okay, its answer is D Soviet संघ। देखिए, मूल भारतीय संविधान में नागरिकों को मूल कर्तव्य कोई उल्लेख नहीं था पहले जब हमारा संविधान बना था। तो संविधान के 42वें संशोधन यानी 1976 द्वारा संविधान में भाग 4 क अनुच्छेद 51 क जोड़कर 10 मूल कर्तव्यों का समावेश किया गया। भारतीय संविधान के प्रणेताओं ने इसे सोवियत संघ की प्रेरणा से लिया है। Okay, come to the 8 number question. Bharat में राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक गण के द्वारा किया जाता है जिसमें ए लोकसभा और राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, बी लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं, सी लोकसभा राज्यसभा विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य होते हैं, डी इनमें से कोई नहीं। आप 8 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C. देखिए, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। Okay, come to the 9 number. 1935 के भारत सरकार का अधिनियम किस निर्णय से संबंधित है? ए प्रौढ़ मतदान, बी प्रांतीय स्वायत्तता, सी प्रांतों में उद्योग, डी इनमें से कोई नहीं। ओके, इसका उत्तर दें आप नाइन नंबर का। Okay, its answer is B, प्रांतीय स्वायत्तता। Come to the ten number. Bharat की स्वतंत्रता के समय गवर्नर जनरल कौन थे? यहाँ थे होना चाहिए। A Lord Dalhousie, B Lord Cripps, C Lord Curzon, D Lord Mountbatten. आप टेन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is D Lord Mountbatten. British Bharat के अंतिम और स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। Come to the eleven number question. संवैधानिकतर शक्ति का अर्थ है ए वह शक्ति जो संविधान का अतिक्रमण कर देती है, बी संविधान के अंतर्गत किसी व्यक्ति को दी गई असाधारण शक्ति, सी वह शक्ति जो संविधान सम्मत नहीं है, डी आपातकालीन शक्ति केवल। अब ऑप्शन को एक बार खुद पढ़ लें, क्या सही होगा। ओके, इट्स आंसर is C, वह शक्ति जो संविधान सम्मत नहीं है। Come to the twelve number question. निम्नलिखित में से कौन से उपराष्ट्रपति निर्विरोध नहीं चुने गए? यहाँ राष्ट्रपति नहीं है, उपराष्ट्रपति है। Okay, vice president. A doctor S Radhakrishnan, B M Hidayatullah, C doctor Shankar Dayal Sharma, D K R Narayanan. आप ट्वेल्व नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is B M Hidayatullah. K R Narayanan 19 अगस्त उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी को उपराष्ट्रपति बने थे। उनके मुख्य प्रतिद्वंदी जोगिंदर सिंह थे, जिन्हें सात सौ मुकाबले एक मत प्राप्त हुआ था। ओके, यानी ट्वेल्व नंबर का आंसर हो जाएगा बी, नहीं चुनेगा। Okay, come to the thirteen number question. वे कौन से मौलिक अधिकार हैं जो गैर नागरिकों को भी प्राप्त हैं? ए विचार और व्यक्ति की स्वतंत्रता, बी कोई भी व्यवसाय करने की स्वतंत्रता, सी देश के किसी भाग में आने जाने या निवास करने की स्वतंत्रता, डी कानून के समक्ष समता का अधिकार। आप थर्टी नंबर का उत्तर दें।
Okay, its answer is D, कानून के समक्ष समता का अधिकार। Come to the forty number question. भूतकालिक प्रभाव से लागू होने वाला अपनी तरह का प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम कौन सा है? ए पांचवा 1955, बी आठवां 1959 यानी उन्नीस सौ उनसठ, सी दसवां उन्नीस सौ इकसठ, डी तेरहवां उन्नीस सौ बासठ। यानी फाइव वहाँ जो है 1955, 1959 और सी में है 1961 और डी में है 1962। इसे आप देख लेंगे ऑप्शंस को 14 नंबर का। Okay, its answer is C, दसवां यानी tenth 1961। Come to the 15 number. देखिए मैं आपको बता दूं कि संविधान का दसवां संशोधन 1961 में हुआ था। इसके तहत प्रथम अनुसूची में संशोधन करके इसमें दादर और नागर हवेली को केंद्र शासित क्षेत्र के रूप में सम्मिलित किया गया था। Okay, come to the 15 number. भारतीय संविधान में ग्यारहवां मूल कर्तव्य किस संविधान संशोधन अधिनियम के जरिए जोड़ा गया? ए 42वें संविधान संशोधन 1976, बी 44वें संविधान संशोधन 1978, सी 92वें संविधान संशोधन 2003, डी 86वें संविधान संशोधन 2002। ओके, आप 15 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is D, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी, 86वें संविधान संशोधन अधिनियम 2002। Okay, come to the 16 number. सामान्यतः प्रत्येक वर्ष, प्रत्येक 5 वर्ष पश्चात वित्तीय आयोग की स्थापना की जाती है। ए राज्यों की वित्तीय स्थिति निर्धारित करने के लिए, बी केंद्रीय सरकार की वित्तीय स्थिति निर्धारित करने के लिए, सी केंद्रीय सरकार के वित्तीय संसाधन निर्धारित करने के लिए, डी केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राज्य का अंश निर्धारित करने के लिए। आप 16 नंबर का उत्तर दें। 15 आप कंप्लीट कर चुके हैं। Okay, its answer is D, केंद्रीय अनुदान और संघ के राजस्व में राज्यों का अंश निर्धारित करने के लिए। Come to the 17 number question. Bharat में पहली बार एक संसद विधायक को इस कारण सदन की सदस्यता से अयोग्य घोषित किया गया कि वो बिना अनुमति 60 बैठकों में लगातार अनुपस्थित रहे। वह सदस्य थे ए राज्यसभा के, बी लोकसभा के, सी पंजाब विधानसभा के, डी राजस्थान विधानसभा के। ओके, अब इसका उत्तर दें।
ओके, इसका सही उत्तर हो जाएगा ए, राज्यसभा के। आ, लता मंगेशकर वो पहली सांसद हैं जिन्हें राज्यसभा से वो चुनी गई थी। इस कारण उन्हें राज्यसभा की सदस्यता से अयोग्य घोषित कर दिया गया कि वो बिना अनुमति के सदन की 60 बैठकों में लगातार अनुपस्थित रही थी। Okay, come to the 18 number question. मौलिक कर्तव्यों से संबंधित कौन सा कथन सत्य नहीं है? आपको ये समझना है सत्य नहीं है। ए, इन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है। बी, इन्हें संवैधानिक प्रक्रिया से ही बढ़ाया जा सकता है। सी, अस्पष्ट विधियों की व्याख्या के लिए उनका उपयोग किया जा सकता है। और डी, किसी विशिष्ट कर्तव्य का पालन करना संवैधानिक कानून के क्षेत्र में आता है जिसे न्यायालय निश्चित करता है। आप ऑप्शंस को पढ़ लें स्टूडेंट, एग्जामिनेशन में उस ऑप्शंस को बार बार पढ़ें ताकि आपसे उत्तर मिस ना हो। Okay, its answer is A, इन्हें परमादेश द्वारा प्रभावी बनाया जा सकता है। यह कथन सत्य नहीं है, बात बाकी सही है। Okay, come to the 19 number. किसी निर्वाचन के दौरान किसी राजनीतिक दल के उम्मीदवार की मृत्यु के कितने दिन के अंदर दूसरा प्रत्याशी खड़ा किया जाना चाहिए? ए 15, बी 10, सी 7 और डी 30। आप 19 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C 7। Come to the 20 number. प्रत्यक्ष निर्वाचन किसे कहते हैं? ए, निर्वाचक मंडल द्वारा प्रतिनिधि चुनना। बी, अभिजात वर्ग द्वारा चुनना। सी, जनता द्वारा प्रतिनिधि चुना जाना। डी, इनमें से कोई नहीं। आप 20 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C, जनता द्वारा प्रतिनिधि चुना जाना। Come to the 21 number. सामूहिक उत्तरदायित्व किस सरकार की विशेषता है? ए, अध्यक्षतात्मक, अध्यक्षतात्मक यानी जो रिप्रेजेंट करता है गवर्नमेंट। बी, समाजवादी। सी, संसदीय और डी, एकात्मक। आप 21 नंबर का उत्तर दें। आप इसके प्रोनाउंसिएशन को देख लेंगे। Okay, its answer is C, संसदीय। मैं आपको बता दूं, सामूहिक उत्तरदायित्व संसदीय शासन व्यवस्था की विशेषता होती है। ठीक है, come to the 22 number question. निम्नलिखित में से किस देश की न्यायपालिका स्वतंत्र नहीं है? ओके, ए भारत, बी रूस, सी अमेरिका, डी ब्रिटेन। यानी स्वतंत्र नहीं है, आपको बताना। Okay, its answer is B रूस। कम टू द Twenty third number question, भारतीय संसद निम्नलिखित से मिलकर बनती है। ए राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, बी लोकसभा प्रधानमंत्री, सी लोकसभा राज्यसभा, डी लोकसभा राज्यसभा प्रधानमंत्री। आपको बताना भारतीय संसद कैसे बनती है। स्टूडेंट्स, मैंने प्लेलिस्ट में काफ़ी वीडियो डाली है, काफ़ी जीके के वीडियो हैं और इंग्लिश के भी हैं। आप प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो को देखकर अपना नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। आप ट्वेंटी थर्ड का उत्तर दें। Okay, its answer is A, राष्ट्रपति, लोकसभा तथा राज्यसभा, ये तीनों मिलकर संसद का निर्माण करती हैं। Okay, come to the twenty four number question, नौकरशाही की नियुक्ति की प्रकृति कैसी होती है? ए तदर्थ, बी स्थायी, सी अस्थायी, डी दैनिक भोगी। आप ट्वेंटी फोर नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is B, स्थायी। यानी नौकरशाही की नियुक्ति कैसी होती है? स्थायी होती है। Okay, come to the twenty five number, केंद्र केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में दिए गए हैं? ए 256, 263, 63, सॉरी फिर से मैं कह दे रहा हूँ, ए नंबर 256 डैश है 263, बी नंबर में 352 से 356, सी में 250 से 280 और डी इनमें से कोई नहीं। अब ऑप्शन को देख लेंगे। Okay, its answer is A. 25 number का उत्तर क्या होगा? ए। मैं आपको बता दूं, केंद्र राज्य के प्रशासनिक संबंध भारतीय संविधान के भाग 11 के अध्याय 2 में अनुच्छेद 256 से 263 के अंतर्गत वर्णित है। आप इसे पुस्तक में पढ़ लेंगे। ओके, 26 नंबर का आप उत्तर दें। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की विशेषता है। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की क्या विशेषता है? एक नंबर में जाति, दो नंबर में धर्म, तीन नंबर में क्षेत्र, चार नंबर में राष्ट्रहित, राष्ट्रीय हित, सॉरी राष्ट्रीय हित। इसका उत्तर ऐसे होगा, ए का एक एवं दो, बी का एक एवं तीन, सी का एक दो एवं चार और डी का एक दो तीन चार। आप बताएं इसका सही उत्तर। स्टूडेंट, इस तरह के क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। Okay, its answer is D, एक दो तीन चार। Come to the twenty seven number question, Gujarat राज्य की राजधानी कौन सी है? चलिए राजधानी तो आप जानते ही हैं, आप जल्दी जल्दी उत्तर दे दें। A Baroda, B Ahmedabad, C Gandhinagar, D Surat.
ओके, 27 नंबर का answer is C, Gandhinagar. 28 number, Bihar राज्य की राजधानी कौन सी है? चलिए लगातार क्वेश्चन राजधानी से, वाह बहुत अच्छा। A Patna, B Nalanda, C Delhi, D Jaipur. आप इसका उत्तर दें। Okay, its answer is A Patna. 29 number question, किस वर्ष में गोवा भारत का 25वां राज्य बना? A 1961, B 1962, C 1987, D 1992। Okay, आप इसका उत्तर दें 29 नंबर का। Its answer is C 1987। Okay, come to the 30 number question, Bharat में शिक्षा है एक ए नागरिक अधिकार, बी राजनीतिक अधिकार, सी मौलिक अधिकार, डी राज्य दायित्व। भारत में शिक्षा क्या है? ओके, ये मौलिक अधिकार है, यानी आंसर हो जाएगा सी। भारत में शिक्षा क्या है? एक मौलिक अधिकार है। देखिए 86वें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में अधिनियम द्वारा शिक्षा का अधिकार को 21 क मौलिक अधिकार के तहत शामिल किया गया है। Okay students, you have completed 30 question. Students, आपने 30 क्वेश्चन कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।